प्रदेश में प्रथम चरण के लिए नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख थी। कबीरधाम जिले के पंडरिया और कवर्धा विधानसभा क्षेत्र के लिए इक्यावन प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किए। कवर्धा विधानसभा क्षेत्र से अब तक 27 अभ्यर्थियों द्वारा 44 नाम निर्देशन जमा किए गए हैं, जिसमें दो लोगों के द्वारा नाम निर्देशन जमा नहीं किए गए हैं। इसी प्रकार पंडरिया विधानसभा क्षेत्र से 24 अभ्यर्थियों द्वारा 42 नाम निर्देशन जमा किए गए हैं, जिनमें 11 लोगों के नाम निर्देशन जमा नहीं किए गए हैं। नाम निर्देशन पत्र जमा करने के अंतिम दिन 20 अक्टूबर को पंडरिया विधानसभा क्षेत्र से 9 अभ्यर्थियों द्वारा 20 नाम निर्देशन पत्र जमा किए गए। इसी प्रकार कवर्धा विधानसभा क्षेत्र से 15 अभ्यर्थियों द्वारा 15 नाम निर्देशन पत्र जमा किए गए। कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी श्री जन्मेजय महोदय महोबे ने बताया कि कबीरधाम जिले के कवर्धा और पंडरिया विधानसभा क्षेत्र के लिए जमा किए गए नाम निर्देशन पत्रों की समीक्षा आज की जा रही है। वहीं कोंडागांव जिले के केशकाल और कोंडागांव विधानसभा क्षेत्र के लिए कुल 24 प्रत्याशियों के नाम नामांकन दाखिल किए गए हैं। केशकाल के लिए नामांकन दाखिल करने वालों में भारतीय जनता पार्टी के नीलकंठ टिकाम, इंडियन नेशनल कांग्रेस के Sant Ram Netam, Communist Party of India के दिनेश कुमार मरकाम और आम आदमी पार्टी के जुगल किशोर बोध सहित अन्य शामिल हैं। इसी तरह कोंडागांव से नामांकन भरने वालों में भारतीय जनता पार्टी की लता उसेंडी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की मोहनलाल मरकाम और जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के शंकर लाल नेताम तथा अन्य प्रत्याशी शामिल हैं।